हम कह सकते हैं। अब उसके नाट्यशास्त्र के अंतर्गत जो जो मुख्य विषय हैं उनमें से एक एक को हम लेंगे। पहले अध्याय में नाट्योत्पत्ति का निरूपण है। नाट्योत्पत्ति नाट्य की उत्पत्ति। नाट्य की उत्पत्ति अर्थात जेनेसिस ऑफ़ थिएटर। नाट्य या थिएटर कैसे उसका जन्म हुआ? तो कैसे उसका जन्म हुआ ऐसा इतिहास की दृष्टि से बताना असंभव है कि अमुक सन में, अमुक ईस्वी में, अमुक तिथि पर नाट्य का जन्म हुआ, जैसे किसी राजा की, किसी व्यक्ति का जन्म बताया जाता है, क्योंकि नाट्य तो अनादि है, सनातन ज्ञान है। तो उसकी उत्पत्ति का आशय यह है कि जब उसको अभिव्यक्त रूप में देखा, मनुष्य समाज ने उसको रचना शुरू किया, नहीं तो सनातन काल से नाट्य संस्कार रूप में तो रहा ही है। बच्चा पैदा होते ही कुछ ना कुछ नाट्य करता है, रुदन करता है, रोता है, प्रसन्न होता है, माँ को खोजता है। तो नाट्य की प्रवृत्ति, जन्मजात प्रवृत्ति संस्कार रूप में मनुष्य समाज में रहती है, इसलिए अनादि है। लेकिन उसको कला के रूप में दूसरों को दिखा करके और आनंद प्राप्त करना, इस रूप में जब उसको हमने आविष्कार उसका किया, वही उसका उद्भव कहलाया। तो नाट्य का जो उद्भव है वह भी कितने हज़ारों साल पहले था, यह कहना कठिन है, उसका भी कोई इतिहास निकालना मुश्किल है। तो जिन वस्तुओं का इतिहास हम आधुनिक इतिहास की दृष्टि से नहीं बता सकते कि अमुक ईस्वी अमुक सन में इतने हज़ार साल पहले अमुक तिथि को इनका जन्म हुआ, उनको हमारे यहाँ पूरा कथा की दृष्टि से बताते हैं। आख्यान माइथोलॉजी जिसको कहते हैं, रूपक के द्वारा उसको बताते हैं, प्रतीकात्मक कथाओं के द्वारा उसको बताते हैं। तो यह नाट्यशास्त्र में नाट्य के उद्भव का जो निरूपण है, प्रतिपादन है, वह पूरा कथा या आख्यान, किस्सा एक तरह से कह सकते हैं, तो उसमें उसके माध्यम से किया गया है। तो आख्यान या किस्से से आशा यह है कि उसमें दर्शन की तत्व की बातें भी कही गई हैं और नाट्य इतना पुराना है कि उसको इतिहास जिस तरह से हम लिखते हैं, अमुक सन अमुक तिथि को जन्म हुआ, ऐसा उसके बारे में कहना संभव नहीं है। अब ये नाट्योत्पत्ति का जो आख्यान है उसमें नाट्य के संबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण विचार, दर्शन, उसका स्वरूप ये भी बताया गया है। तो इसको हम आपको क्या-क्या विषय इसमें खास हैं नाट्योत्पत्ति के अंतर्गत, ये हम सबसे पहले लेंगे। तो नाट्योत्पत्ति के अंतर्गत नाट्य का उद्भव तो इन्होंने बताया ही है कि कैसे उसका उद्भव हुआ।
फिर उसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, यह भी इसमें आया। उद्भव जब बताएँगे तो उसकी कोई आवश्यकता थी तभी उसकी उत्पत्ति हुई, उसका आविष्कार किया गया, क्योंकि आवश्यकता आविष्कार की जननी है। तो जब ज़रूरत महसूस की गई कि नाट्य होना चाहिए, नाट्य जो हमारे संस्कार में है उसको जनता के सामने लाना चाहिए, ऐसी आवश्यकता का अनुभव जब हुआ तो नाट्य का उद्भव हुआ। तो आवश्यकता उसकी क्यों पड़ गई, यह भी इसमें बताया गया है। फिर जो तीन, ये फिर जो पाँच सवाल मुनियों ने भरत मुनि से पूछे शुरू में, वो कल के व्याख्यान में हमने बताया है कि कथम उत्पन्न, कस्य कृते उत्पन्न, कति अंग, किम प्रमाण, प्रयोग अस्य कीदृश। ऐसे पाँच सवाल हो गए। किसके लिए उत्पन्न हुआ? नाट्य कैसे उत्पन्न हुआ? पहला सवाल किसके लिए उत्पन्न हुआ या दूसरा सवाल है। तो किनके लिए उत्पन्न हुआ, किनके लिए नाट्य का उद्भव हुआ, उसके उपभोक्ता, ग्राहक, बेनिफिशरीज कौन है, यह भी इसी पहले अध्याय में जो नाट्य का उद्भव बताया है भरत मुनि ने, उसके अंतर्गत बताया है। तो इस सवाल का भी जवाब कि नाट्य किन लोगों के लिए है, किन के लिए है, और नाट्य का स्वरूप, यह बहुत ही महत्वपूर्ण इसमें प्रतिपादन आता है। कॉन्सेप्ट ऑफ इंडियन थिएटर, नाट्य क्या है, इसका जवाब भी इसी में। नाट्य की परिभाषा एक तरह से इसी अध्याय में नाट्य का उद्भव बताते हुए कि ये उत्पन्न हुआ तो कैसा था, और उसको बताया गया कि ऐसा ऐसा है, तो उसकी डेफिनेशन भी इसमें मिलती है, और उसकी प्रासंगिकता क्या है, उसका महत्व क्या है, यह भी इसमें। तो कहानी चलती है, कहानी के माध्यम से उसकी जो फिलासफी है यह भी बताई गई, इसलिए इसका अध्याय का बहुत महत्व है। पहला अध्याय जो नाट्यशास्त्र का है वो एक तरह से पूरी इसकी नींव है। पूरे नाट्यशास्त्र में जो फिलासफी ऑफ थिएटर है, एस्थेटिक्स है, सौंदर्य शास्त्र और रंगमंच का दर्शन है, उसका यह नींव बनता है पहला अध्याय। तो ये पाँच महत्वपूर्ण विषय कम से कम इसमें आए हैं। ये आपको प्रश्न भी तैयार होने चाहिए कि नाट्य का उद्भव कैसे हुआ, नाट्य की आवश्यकता क्यों अनुभव हुई, नाट्य किनके लिए है, नाट्य का स्वरूप क्या है, उसकी क्या प्रासंगिकता है, ये इससे सवाल भी बनते हैं। दूसरे इसमें कुछ बीज शब्द आते हैं, की टर्म्स इसको कहते हैं, महत्वपूर्ण पारिभाषिक शब्द आते हैं इस पूरे उसमें, जिससे कि जो फिलॉसफी ऑफ थिएटर है, जो रंगमंच का दर्शन है भरत मुनि का, <clears throat> वह बनता है। तो ये चार शब्द आपके सामने लिखे हुए हैं, अनुकरण, अनुकीर्तन, भावानुकीर्तन, अनुदर्शन।
सब में अनु लगा हुआ है सभी शब्दों में, और करण कीर्तन, भावानुकीर्तन, दर्शन, इन शब्दों के साथ अनु लगा हुआ है। तो अनु शब्द का अनु जो है वो उपसर्ग है, उसका प्रयोग होता है बाद में, पश्चात। तो पहले कुछ चीज़ है, उसके बाद कुछ किया जाता है। करण मतलब करना, बनाना, रचना। तो पहले कुछ है सामने, फिर उसके आधार पर कुछ और बनाते हैं तो अनुकरण हो जाएगा। तो अनुकरण का मतलब नकल करना नहीं है। तो जो दी हुई दुनिया है, जो विश्व है हमारा संसार जो हम देखते हैं, उसी को फिर से कविता में, कला में, रंगमंच पर हम रचते हैं तो अनुकरण हो जाएगा, बाद में उसको निर्मित करना। ईश्वर के द्वारा रची हुई सृष्टि के समानांतर जो कलाकार, नाट्यकार, कवि, रंगकर्मी, अभिनेता नई सृष्टि करता है उसके आधार पर तो अनुकीरण, अनुकरण उसको कहते हैं। और उसको शब्दों में कहा जाता है, अनुकीर्तन कहा, अनुकीर्तन इसलिए उसको कहा। और भावानुकीर्तन कहा कि जो भाव है, मनुष्य के चित्त की विभिन्न दशाएँ हैं, जीवन की जो दशाएँ हैं, उन्हीं को कहा जाता है इसमें फिर से। जो हम आपस में बातचीत में भी अपने मन की व्यथा बताते हैं, प्रेम करते हैं तो प्रेम की बात बताते हैं, विरह की बात बताते हैं, उसी को नाटक में भी कहा जाता है। इसलिए जो कहा गया है उसी को फिर से कहा कहा जाता है, लेकिन संसार में उससे आनंद हमको नहीं होता। इसमें जो रचा जाता है उससे हमको रस या आनंद प्राप्त होता है, अंतर हो जाता है। और दर्शक जो देखी हुई दुनिया है उसी को दोबारा देखते हैं, फिर से देखते हैं। प्रेक्षकों की दृष्टि से अनुदर्शन, इस तरह से चार प्रक्रियाएँ भी इसमें बताई गई। इस पूरे अध्याय में अभिनेता की दृष्टि से अनुकरण, रंगमंच पर वह अनुकरण करता है, जो दी हुई दुनिया है उसको फिर से निर्मित करता है। और कवि की दृष्टि से, नाटककार की दृष्टि से अनुकीर्तन अपने शब्दों में वह फिर से कहता है, अनुकीर्तन हो जाएगा। जीवन की विभिन्न दशाओं का अनुकीर्तन करता है, भावानुकीर्तन हो जाएगा। और प्रेक्षक, ऑडियंस जो नाटक देखने वाले हैं, जो कुछ संसार में वो देखते हैं उसी को इसमें फिर से देखते हैं, लेकिन वो नया हो जाता है, कुछ और ही बात उसमें हो जाती है, फिर से रचा गया है वह इसलिए। तो अपनी चिरपरिचित बात बातों को ही देखते हैं, लेकिन हम पार्क में कोई लड़का लड़की प्रेम कर रहे हैं, उसको हम देखते हैं तो हमको उससे कोई आनंद या रस की अनुभूति नहीं होती, या तो चिढ़ हो जाएगी कि देखो कैसे बेशर्म है, पार्क में खुलेआम बैठ के और सट के बैठे हुए हैं, चुमा चाटी कर रहे हैं, या हम थोड़ा मनोरंजन हो जाएगा, तमाशे की तरह उसको देखेंगे, वो भी रस नहीं है। मनोरंजन होना या तमाशे की तरह देखना भी रस, रसास्वाद नहीं है। या गुस्सा आ सकता है, किसी की बहन है, उस, उसको कोई बहला रहा है, पार्क में ले गया है तो उस पर नाराज़ होके पिल पड़ेगा, उसको पीटने लगेगा, वो भी रसास्वाद नहीं है। तो संसार में जो हम देखते हैं लोगों को प्रेम करते हुए, लड़ाई झगड़ा करते हुए, युद्ध करते हुए, वही दृश्य हम रंगमंच पर देखते हैं, वहाँ हमको रसास्वाद नहीं होता, यहाँ रसास्वाद हो जाता है, क्योंकि वह फिर से रचा गया है, उसकी जो प्रक्रिया है वह उसको नया कर देती है। तो इस तरह से ये आपको याद रखना चाहिए कि पाँच इसमें विषय बताए गए हैं। पहले अध्याय में नाट्य का उद्भव, नाट्य की आवश्यकता, किनके लिए नाट्य है, उसका स्वरूप क्या है और उसकी क्या प्रासंगिकता, क्या उपादेयता है। और कुछ बीज शब्द इसमें आए हैं चार, खासतौर से, और भी शब्द इसमें इस तरह के आए हैं जो कि पारिभाषिक शब्दावली है, टेक्निकल टर्मिनोलॉजी है, लेकिन विशेष रूप से ये नाट्य का जो दर्शन है उसके शब्द हैं, अनुकरण, अनुकीर्तन, भावानुकीर्तन, अनुदर्शन। तो इनको भी आपको समझना चाहिए। बाकी तो इसमें जो किस्सा है वह शुरू होता है, उसको फिर हम बता देते हैं। यह हिंदी अनुवाद भी आपके सामने है, आठवीं नवीं कारिकाओं में कहा गया है। ये कारिका कहलाती है जो अनुष्टुप छंद में श्लोक है नाट्यशास्त्र में। शास्त्र में वही श्लोक कारिका कहलाता है और कविता में उसको अनुष्टुप छंद कहते हैं। तो ये आठवीं में कहा गया है कि स्वयंभू मनवंतर आया, प्रतियुग मतलब सत्ययुग बीत गया और त्रेतायुग आया स्वयंभू मनवंतर में। स्वयंभू मनवंतर के बीच जाने पर त्रेतायुग आया और वैवस्वत मनवंतर आया। तब लोग जो है वह गंवारू चीजों में आसक्त होने लगे, ग्राम्य धर्म प्रवृत्त होने लगे। नवे श्लोक की पहली पंक्ति में कहा है। और संस्कृत भी आप लोग भी साथ में पढ़ सकते हैं। वो काम लोभ वशंगते, काम लोभ के वश में होने लग गए लोग। तो सतयुग में सबके मन निष्कलुष थे, निष्पाप थे, जो कृतयुग या सत्ययुग था। और त्रेता युग आया तो कुछ लोगों के टेस्ट बिगड़ने लगे, कुछ गंवारूपन आ गया और जो वासनाएँ हैं वो थोड़ी बढ़ गई, ईर्ष्या आदि हो गया, ईर्ष्या क्रोध आदि फैलने लगा, ईर्ष्या क्रोध आदि सम्मूढ़े दूसरी पंक्ति में कहा है। तो सुख दुख की भावनाएँ घर करने लगी। सतयुग में सब सुखी ही सुखी थे। जब सभी सुखी होंगे, आनंदित होंगे तो नाटक की जरूरत ही नहीं है, कला की फिर जरूरत ही नहीं है, सब मुक्त है। मुक्तात्मा ही अगर रह रहे हैं तो जो मुक्त हो चुके हैं उनको नाटक देखने की भी कोई जरूरत नहीं है।
या कई बार जो जीवन मुक्त हैं वो नाटक देखते हैं, सामान्य लोगों की तरह व्यवहार करते हैं, जैसे रामकृष्ण परमहंस करते थे, पर उनके लिए ज़रूरी नहीं है। सामान्य लोगों के लिए ज़रूरी है कलाएँ, कविता आदि। तो ये त्रेता युग आया तो युग परिवर्तन हुआ, उसमें लोग सुखी दुखी रहने लग गए। तो देवताओं को चिंता हुई कि संसार का क्या होगा। इसमें देवताओं का जो स्वरूप है नाट्यशास्त्र में, वो नाटक में बहुत ही रुचि रखते हैं देवता, उसको प्रोत्साहित करते हैं कि मनुष्य समाज के लिए नाटक बहुत आवश्यक है और देवता भी उससे प्रसन्न होते हैं कि नाटक हो रहा है। यही इसमें भावना है नाट्यशास्त्र में। तो नाट्य का एक प्रयोजन जो है वह देवता प्रीति भी है, देवता इससे प्रसन्न होते हैं। यह नाट्यशास्त्र में आगे कहा भी है कि यह तो जो इसके द्वारा हम एक तरह से अध्यात्म के धरातल पर पहुँचते हैं, दिव्य लोक रचते हैं, तो देवताओं का लोक है, दिव्य भावनाएँ आती हैं और देवता उससे प्रसन्न होते हैं। तो जब देवताओं को चिंता हुई कि संसार में लोग सुखी दुखी हो गए हैं, सुखी सुख नहीं रहा, आनंद ही आनंद नहीं रहा और पाप बढ़ रहा है, तब उनको लगा कि कुछ ऐसा साधन चाहिए जिससे कि लोगों का चित्तरंजन हो, लोग आनंद को फिर से प्राप्त करें जो आनंद खो गया है। तो इससे नाटक की आवश्यकता भी आप समझ सकते हैं कि समाज में नाटक की बड़ी आवश्यकता है, कलाओं की, नाटक की, रंगमंच की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि लोगों में जब परस्पर ईर्ष्या, द्रोह, स्वार्थ की भावनाएँ बढ़ती हैं तो ये कलाएँ उनको उससे मुक्त करती हैं। तो यह उस आख्यान या कथा के माध्यम से भरत मुनि बताते हैं। अब ये इसमें स्वयंभू मनवंतर बीत गया और वैवस्वत मनवंतर आया। तो वैसे आपके लिए जरूरी नहीं है, लेकिन जिनको ज्यादा रुचि है पुराण आदि में वो चाहें तो नोट कर सकते हैं कि चौदह मनवंतर बताए गए हैं पुराणों में। जो चार युग होते हैं उन वो चौदह मनवंतर चार युगों से बनते हैं और ये चौदह मनु उनमें राज्य करते हैं। तो एक मनवंतर जो पीरियड है, टाइम है, जिसमें कि तीस करोड़ सड़सठ लाख बीस हजार वर्ष उसकी अवधि होती है, इतना ज्यादा है। यह तो मतलब कल्पनातीत है। सृष्टि के, सृष्टि का आरंभ लगभग इतने करोड़ साल पहले हुआ होगा। तो इसमें थोड़ी सी वैज्ञानिकता भी है, जो साइंस आजकल बताता है कि इतने करोड़ साल पहले धरती आई, उसके हिसाब से ही उन्होंने मनवंतर मान लिया। <clears throat> और एक मनवंतर के बाद प्रलय हो जाता है, <clears throat> फिर दूसरे मनु का राज्य आता है। तो चौदह मनु है, उनके नाम यहाँ लिखे हुए हैं। तो स्वयंभू सबसे पहले मनु हुए।
स्वयंभू ब्रह्मा की संतान थे। उसके बाद ये मनु होते गए। सातवें मनु इसमें दूसरी लाइन में वैवस्वत, विवस्वान सूर्य को कहते हैं, सूर्य के पुत्र ये थे। और इन्हीं का मनवंतर अभी भी चल रहा है। वैवस्वत मनु के ही राज्य में हम लोग इस समय हैं। तो वैवस्वत मनवंतर आया और उसमें युग बीता युग बीता लोगों की भावनाएँ बदली। नाटक सतयुग में उसकी आवश्यकता नहीं थी। अब देवताओं को लगा कि इनको कुछ ऐसी कला चाहिए तो उसका आविष्कार करना चाहिए। तो उसका तो जितनी भी चीज़ें संसार में नई बनती हैं, ब्रह्मा उसके देवता हैं, प्रजापति हैं, सृष्टा सर्जक वही हैं। तो देवता लोग ब्रह्मा के पास गए। बारहवें श्लोक में उन्होंने कहा, ये कहा देवताओं ने ब्रह्मा से कि वेद शूद्र आदि के लिए नहीं रह गए, न वेद व्यवहारोयम संश्राव्य शूद्र जातिषु। वेदों का व्यवहार सुनना, सुनाना, पढ़ना, पाठ करना, ये शूद्रों के लिए रहा नहीं। सतयुग में तो सभी के लिए था वेद, बाद में विधि विधान हो गए, बंधन बन बन गए तो वेद का अभ्यास वो लोग ना करें, ऐसा धर्मशास्त्रों में नियम आ गया, स्त्रियाँ और शूद्र ना करें तो वेद सबके लिए रहा नहीं। अब वेद नहीं है उनका तो कैसे वो मुक्त होंगे, कैसे पवित्र वो हो पाएँगे? इसलिए ब्रह्मा से देवताओं ने कहा कि पांचवा वेद आप रचिए। ये तस्मात् सृजा परम वेदम पंचमम सार्ववर्णिकम। ये शब्द आपको याद रखना चाहिए कि नाट्य को पंचम सार्ववर्णिक वेद कहा है। पांचवा वेद कहा है? चार वेदों के बाद पांचवा वेद यह है और सार्ववर्णिक वेद है। ये सब वर्णों के लिए है। इसमें कोई भेदभाव नहीं है कि केवल ब्राह्मण ही इसके अधिकारी होंगे। इसके सभी अधिकारी हैं, सभी इसका आनंद ले सकते हैं, सबको मुक्त करने वाला है, इसके दरवाजे सबके लिए खुले हुए हैं। तो नाट्य जो है वह एक वेद है, यह इन्होंने इसमें बात कही। वेद अर्थ, वेद का अर्थ है सनातन ज्ञान जो सृष्टि के आदिकाल से चला आ रहा है। और जब उसको हम अपने बीच में साक्षात्कार करते हैं, जैसे ऋषियों ने मंत्रों का साक्षात्कार किया, ऐसा कहते हैं। तो मंत्र तो पहले से थे, उन्होंने उनको इल्हाम हुआ। जैसे कुरान शरीफ के बारे में भी कहा जाता है कि हज़रत मोहम्मद साहब को इल्हाम हुआ, वो दिखाई दी उनको आयतें। उसी तरह से वेदों का भी साक्षात्कार हुआ ऋषियों को। तो वेद तो पहले से मौजूद हैं, वो एक तरह से जैसे प्रकट होती है, कोई देवता प्रकट होते हैं, उस तरह से उनके मंत्र प्रकट हुए, ऐसा माना गया। तो जो भी सनातन ज्ञान है वह मौजूद है सृष्टि के आदिकाल में, यही हमारी फिलासफी है, और मनुष्य उसको अपने भीतर हासिल करता है।
हमारी वीडियो नहीं जा रही है। ठीक ज़्यादा बढ़िया।
तो ब्रह्मा ने जब लोगों को उपलब्ध कराया किसी समय स्वयंभू मन, मनवंतर के अनंतर बाद में जब वैवस्वत मनवंतर आया, तब उसकी उत्पत्ति का काल हम मान सकते हैं। तो देवताओं ने अनुरोध किया कि पांचवा वेद आप बनाइए।
पाँचवें वेद से आशा यह है कि चारों वेदों से जो कुछ मिलता है, वह सब भी इससे मिले हमको। तो चारों वेदों से तो हमको ज्ञान, विज्ञान, आनंद, कविता, कलाएँ, ये सब प्राप्त होती है, क्योंकि वेदों में सब कुछ है। वही सब इससे भी प्राप्त हो, यह उनका आशय था। आगे ये आएगा कि क्या क्या इसमें है क्या क्या उन्होंने इसमें डाल दिया, समाज को इससे क्या क्या मिलेगा। तो ब्रह्मा से उन्होंने अनुरोध किया देवताओं ने कि आप पांचवा वेद रचिए। तेरहवीं कारिका में उन्होंने कहा है कि एवं मस्तु इति तान उक्त्वा देवराजम विसृज्य च, सस्मार चतुरो वेदान योगमास्थाय तत्ववित्। ऐसा ही हो, ऐसा उन्होंने कहा एवं अस्तु। और देवराज इंद्र को उन्होंने विदा दिया कि तुम जाओ, हम बनाएँगे, निर्मित करेंगे, रचेंगे पांचवा वेद। तो चारों वेदों का उन्होंने स्मरण किया। योगम आस्था है, योग समाधि में डूब करके उन्होंने चारों वेदों का स्मरण किया। तो इसमें रचना प्रक्रिया भी एक तरह से बताई है। यह पूरी एलेगोरी है, प्रतीकात्मक आख्यान है, प्रतीकात्मक कथा है। जो भी रंगमंच या नाटक हम करते हैं, उसमें एक तरह से समाधि में स्थित होना पड़ता है। कोई भी कला रचने के लिए अपने भीतर चित्त में समाधि में स्थित होना पड़ता है। यदि अपने भीतर एकाग्र नहीं होगा तो अच्छा अभिनय नहीं कर पाएगा या अच्छी कविता भी नहीं लिख पाएगा। उसमें एक तरह से उसको ध्यानस्थ हो जा, हो जाना चाहिए, उसको रचने के लिए उसमें एकाकार हो जाना चाहिए। तो चारों वेदों का उनको निचोड़ प्रस्तुत करना है पाँचवें वेद में, तो समाधिस्थ होकर के चारों वेदों को उन्होंने साक्षात्कार किया, अपने भीतर स्मरण किया और फिर उन्होंने रचा। किस तरह का उन्होंने रचा नाट्य वेद पांचवा उसको बताया है। उसका संकल्प पहले किया। तो जो भी हम नई चीज़ रचते हैं उसका चित्त में संकल्प भी होना चाहिए कि मैं कुछ अच्छा करूँगा, अच्छा रचूँगा। यह इसमें बताया गया है आगे कि जो प्रेक्षक हैं, दर्शक हैं, वो भी नाटक देखने जाते हैं तो चित्त में उनके संकल्प लेकर के उनको बैठना चाहिए कि हम इसमें अच्छा देखेंगे, कुछ इससे हमको कुछ अच्छी भावनाएँ जागृत होंगी, हम अच्छे मनुष्य बनेंगे इस भावना से। तो इसको एक तरह से जैसे यज्ञ में दीक्षा लेते हैं उस तरह से उनको दीक्षित होकर के और बैठना चाहिए। इसी तरह से अभिनेता को भी मन में चित्त में संकल्प करके और करना चाहिए कि मैं अपने भीतर समाधि में स्थित होकर के कुछ ऐसा रचूँगा जिससे कि समाज का कल्याण होगा सबके लिए। ये हमारा सिस्टम नाट्यशास्त्र जो बताता है उसमें और जो मॉडर्न रियलिस्टिक थिएटर आदि है उससे अंतर आ जाता है। तो यहाँ संस्कार उसके पृष्ठभूमि में है और संस्कार उससे बनते हैं, अच्छे संस्कार जागृत होते हैं। तो उसकी रचना प्रक्रिया बताते हुए इसीलिए कहा कि वो समाधि में स्थित होकर के चारों वेदों का उन्होंने स्मरण किया और संकल्प किया कि मैं क्या करूँगा कि मैं ऐसा ऐसा नाट्यवेद रचूँगा, ऐसा संकल्प उन्होंने किया। तो चौदहवें पंद्रहवें श्लोक जो हैं उसमें उनका संकल्प बताया गया है कि जिसमें उपदेश प्राप्त होगा लोगों को, धर्म प्राप्त होगा, अर्थ जो संसार के सारे विषय हैं, भौतिक समृद्धि है, उनके बारे में जानकारी भी प्राप्त होगी, यश प्राप्त होगा, नाट्य करने वाले को, नाट्य देखने वाले को और लिखने वाले को यशस्य वह होगा। ये चौदहवीं श्लोक में ये धर्म, अर्थ, यशस्य, सोपदेश ये विशेष, विशेषण आए हैं। तो नाट्य का स्वरूप भी आप इससे समझ सकते हैं कि नाट्य जो है धर्म से युक्त है, अर्थ अर्थ से युक्त है, यश प्रदान करने वाला है, उपदेश इससे प्राप्त होगा और संग्रह इसमें संसार के जितने विषय हैं उनका संग्रह हो सकता है। और दूसरी लाइन इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आने वाले दुनिया का अनुदर्शन यह कराता है। भविष्यतश्च लोकस्य सर्वकर्मानुदर्शकम। तो अतीत और वर्तमान को हमारे सामने दिखाता है, यह तो है ही, लेकिन जो आगे कुछ होने वाला है उसको भी हमको सामने रख देता है, उसको भी रचता है फिर से, क्योंकि जो कुछ है फिर से इसमें रचा जाता है, तो जो आने वाली दुनिया है उसकी कल्पना करके और उसको भी फिर से रच सकता है। यह हमको भविष्य दृष्टि भी इससे प्राप्त होती है कि हम आगे क्या कर सकते हैं, आगे दुनिया कैसी हमको मिलेगी। कविताएँ, कविता, कला, रंगमंच यह करते ही हैं। तो ये अनुदर्शन जो मैंने चार शब्द लिखे हैं पिछले स्लाइड में, उसमें एक अनुदर्शन शब्द भी आया है। तो यह रिविजुअलाइजेशन, जो देखा हुआ है उसको फिर से दिखाना, जो कल्पना हमने की है चित्त में उसको फिर से दिखा देना दर्शकों को, यह नाटक रंगमंच हमारे लिए करता है। तो ऐसा मैं नाट्यवेद रचूँगा जो धर्म से युक्त, अर्थ से युक्त, यश से युक्त, उपदेश प्रदान करने वाला, संग्रह करने वाला, सभी संसार के सारे संसार, आने वाले संसार का अनुदर्शन कराने वाला। और आगे कहा है सर्वशास्त्रार्थ संपन्नम सर्वशिल्प प्रवर्तकम, सारे शास्त्रों की का सार जिसमें होगा, सारी शिल्प कलाएँ जिसमें होंगी, ऐसा नाट्याख्यम पंचमम वेदम सेतिहासम करोमि अहम, ये आखिरी लाइन है। यह नाट्य नामक पांचवा वेद इतिहास सहित में बनाता हूँ, ऐसा संकल्प ब्रह्मा ने किया। तो ये अब विस्तार से इसमें नहीं जाएँगे, इसकी व्याख्या अभिनव गुप्त ने बहुत। तो ये सोलहवें श्लोक में उन्होंने कहा कि एवं संकल्प है, ऐसा संकल्प करके मन में पहले संकल्प करे तो जो भी कला रचेगा या कोई वस्तु रचेगा नाट्य के रूप में या नए वेद की सृष्टि ब्रह्मा कर रहे हैं तो उसके लिए संकल्प उनके चित्त में होना चाहिए। रिजॉल्व रिजॉल्यूशन तो वैसे भी जो नाटक करते हैं वो रिजॉल्व तो करते ही अपने भीतर कि भाई हम नाटक करेंगे अच्छा बढ़िया नाटक करेंगे, उनके मन में ऐसी भावना रहती है। अगर ये अपने उनके मन में ऐसा रिजोल्यूशन नहीं होगा तो क्या खाक करेंगे वो? फिर तो बेगार करने करने के लिए करेंगे या जो केवल लोगों का जी बहलाने के लिए कुछ तो भी कर रहे हैं, वो उटपटांग कुछ तो भी फिर करेंगे। तो वह मूल्यवान वस्तु नहीं होगी, उदात्त भव्य चीज़ नहीं होगी, जो भरत मुनि का थिएटर है। तो इस तरह का सत संकल्प उसके पीछे होना चाहिए। ये संकल्प उन्होंने किया, फिर चारों वेदों का उन्होंने स्मरण किया और उन चारों वेदों से एक एक तत्व लेकर के नाट्य नामक पांचवा वेद उन्होंने बताया। तो सप्तमी कारिका में ये आपको याद रखना चाहिए। और चाहे श्लोक याद हो जाए तो और अच्छा है। जगरा पाठ्यम ऋग्वेदात समभ्यो गीतमेव च यजुर्वेदाद अभिनयान रसान अथर्वणादपि। ये सत्रहवां श्लोक सत्रहवीं कारिका है। ऋग्वेद से पाठ्य लिया, साम से गीत लिया, यजुर्वेद से अभिनय लिया और अथर्ववेद से रस लिया। इस तरह से चारों वेदों से एक एक तत्व उन्होंने लिया। तो ये संस्कृत ना पढ़ें तो ये उसको याद आपको अवश्य रखना चाहिए कि ऋग्वेद से पाठ्य पाठ्य मतलब जो टेक्स्ट है, जो पढ़ा जाने वाला मतलब डायलॉग में जिसको हम बोलते हैं, बोला जाने वाला जो अंश है नाटक का, गद्य पद्य सब हो सकता है मतलब आलेख नाट्य का, वह ऋग्वेद से लिया और सामवेद से गीत लिया, यजुर्वेद से अभिनय लिया, अथर्ववेद से रस लिया। तो इसके बारे में जो आधुनिक दृष्टि वाले कुछ लोग हैं, विद्वान और खास तौर से पश्चिम के लोग, वो कहते हैं कि ये तो सब एक तरह से बड़ाई करने के लिए है, इसमें कोई हकीकत नहीं है कि भाई ऋग्वेद से पाठ्य ये वे, वेदों से ही लेकर के उन्होंने बनाया, ऐसा है एक तरह से डिफेंस स्ट्रक्चर है। नाटक की महिमा बताने के लिए वेदों से उसको जोड़ दो ताकि लोग पवित्र मान करके उसका आदर करेंगे, क्योंकि नहीं तो नाटक करने वालों की बड़ी हँसी उड़ाते हैं, उनकी उपेक्षा होती है। इसलिए इसलिए उसको सेंक्टिफाई करने के लिए उस उसका महिमा मंडन करो कि भाई ये तो वेदों से निकला है, ऐसा लोगों को बताओ, ऐसा कुछ लोग कहते हैं। हमारी परंपरा में ऐसा नहीं माना गया, हमारी परंपरा में इसको हकीकत ही उन्होंने माना है कि ऋग्वेद से ही पाठ्य आया। थिएटर में जो प्राचीन भारतीय रंगमंच है उसमें पाठ्य जो स्क्रिप्ट है वो ऋग्वेद से आया, संगीत सामवेद से आया और अभिनय यजुर्वेद से आया और रस अथर्ववेद से आया। इसमें यथार्थ या हकीकत इसलिए है कि पूरी जो परंपरा है वह इसका समर्थन करती है। ऋग्वेद में संवाद सूक्त हैं, डायलॉग हिम्स उसको कहते हैं। तो ऋग्वेद में दस हज़ार साढ़े चार सौ मंत्र हैं और हज़ारों उसमें सूक्त हैं। कई मंत्रों का एक संकलन जो है वो सूक्त या हिम कहलाता है। तो इतना विशाल ग्रंथ है, उसमें कई सूक्तों में, उसकी कई कविताओं में डायलॉग हैं, बातचीत करते हैं, वो डायलॉग बड़े थिएट्रिकल हैं। तो उनका यज्ञ में अभिनय होता था, यज्ञ में उनको पुरोहित आपस में पढ़ के और डायलॉग की तरह बोलते थे, तो पूरा थिएटर उससे बनता था। तो जितने रिचुअल्स हुए हैं प्राचीन काल में वेदों के समय, वो उनमें थिएटर अपने आप में था ही, और ऋग्वेद उसके लिए पाठ्य अंश प्रदान करता था। ऋग्वेद में वो सारी, ऋग्वेद में कथाएँ भी हैं, इंद्र ने वृत्रासुर को कैसे मारा इसकी कथा बताई गई है उन्होंने। उसमें दशराज, दाशराज युद्ध हुआ, एक पूरे सूक्त में बहुत विस्तार से दाशराज युद्ध, युद्ध की कथा है। तो बड़े आख्यान उसमें कथाएँ बताई गई हैं और संवाद उसके बहुत मार्मिक हैं। जैसे कि पुरुरवा और उर्वशी का संवाद सूक्त है दसवें मंडल में, वह बहुत ही मार्मिक है, बहुत काव्यात्मक है। पुरुरवा बहुत फिर ही पुरुरवा बावला होकर के उर्वशी को ढूंढता है, वह उसको छोड़कर चली गई है, फिर किसी सरोवर के किनारे उसको मिलती है, उसको पुकारता है कि मैं तुम्हारे लिए कितना विकल हूँ, तुम लौट आओ मेरे पास। उर्वशी जवाब देती है कि मैं नहीं आ सकती, <clears throat> मैं देवताओं के अधीन हूँ, मुझे वापस बुला लिया है, मुझे तुम भूल जाओ। तो उसमें अठारह मंत्र हैं, उसमें से नौ पुरुरवा ने बोले हैं और उसके जवाब में एक एक के जवाब में नौ मंत्र जो हैं उर्वशी ने बोले हैं। ये पूरा थिएट्रिकल है। और कालिदास के नाटक के बारे में आपको जानकारी बाद में दी जाएगी। उन्होंने इसी कहानी को लेकर के नाटक लिखा, जो बहुत ही मार्मिक अच्छा नाटक है, विक्रमोर्वशीयम। और वह कई लोगों ने खेला भी है, हिंदी अनुवाद में भी। के एस राजेंद्रन जो एनएसडी में प्रोफेसर थे, उन्होंने भी कराया, बहुत अच्छा कराया उसको। पणिक्कर साहब ने उसको खेला, बहुत अद्भुत नाटक बनता है। तो ये ऋग्वेद उसका स्रोत है, उसकी पूरी कथा फिर ऋग्वेद का एक ब्राह्मण है, शतपथ ब्राह्मण, उसमें बताई गई है। इस तरह की और भी कथाएँ हैं, संवाद हैं, और यज्ञों में ये संवाद होते थे। तो उसके बारे में हम किसी एक व्याख्यान में बताएँगे कि वैदिक काल में सबसे प्राचीन एक नाटक भी मिलता है, वैदिक भाषा में लिखा हुआ, सुपर्णाध्याय नाम से। तो वह उस जमाने में नाटक वेदों के समय लिखे जाते थे अलग से भी, और वेदों में तो ऋग्वेद में तो एक तरह से संवाद सूक्तों में नाटक एक तरह से है ही, उनको यज्ञ में अभिनय होता था। तो यज्ञ के बारे में हम लोगों के मन में धारणा है कि कुछ मंत्र पढ़ करके आहुति दी जाए तो यज्ञ हो जाता है। जो वैदिक यज्ञ है वो बहुत ही विराट उनका स्वरूप है, उसमें सारे समाज के लोग इकट्ठे होते हैं, उसमें नृत्य संगीत होता है, कई तरह की प्रतियोगिताएँ भी होती हैं, रथों की दौड़ होती है, कॉम्पिटिशन्स होते हैं। तो बड़ी सोशल गैदरिंग होती थी पुराने ज़माने में, वेदों के काल में यज्ञ जो है उसमें गाने बजाने वाले भी आते थे, नर्तक वादक नर्तकियाँ आती थी, उसमें आख्यान भी सुनाए जाते थे। तो वाजपेयी यज्ञ है, अश्वमेध यज्ञ है, ये सोम याग है, ये जो वैदिक यज्ञ है, बाद में पौराणिक यज्ञ आ गया उसमें, तो कोई षटचंडी, ये जो सहस्त्र चंडी यज्ञ, शतचंडी यज्ञ, ये वैदिक यज्ञ नहीं है। और जो यज्ञ आजकल हवन करते हैं वो उस तरह का वैदिक यज्ञ नहीं है, तो वो तो बहुत ही छोटा रूप उसका बचा। तो जो वेदों में यज्ञ बताए गए हैं वो वास्तव में बड़ी सोशल इवेंट भी है, उसका आध्यात्मिक महत्व भी है कि देवताओं का आह्वान करते हैं, हम अपने आप को अनंत के लिए विसर्जित करते हैं, उसमें सब लोग मिलकर के अपने सीमित अहंकार से मुक्त होकर के और अनंत से जुड़ते हैं। <clears throat> यह यज्ञ की भावना है। लेकिन यज्ञ का एक सांस्कृतिक जो स्वरूप है उसमें जितनी सांस्कृतिक गतिविधियाँ हो सकती हैं वो भी यज्ञ में शामिल की गई, कल्चरल इवेंट्स एक तरह से। तो <clears throat> Rigveda में उसके लिए टेक्सचुअल पा, पाठ जो उसका दिया, पाठ जो है ऋग्वेद के द्वारा प्रदान किया गया। और सामवेद के बारे में तो बहुत प्रसिद्ध है कि जितनी संगीत की परंपरा है, भारतीय संगीत की परंपरा वो सामवेद से आई है, क्योंकि जिन मंत्रों का गान किया गया, कि गान गायन किया जाता था वो सामवेद में आए। ऋग्वेद के ही वे सूक्त जिनका कि गान विशेष पद्धति से किया जाता है और गान की पद्धति उसमें बताई गई। सामवेद, साम संगीत के ग्रंथ लिखे गए, मतंग का ग्रंथ आया और भी, लेकिन सबसे प्राचीन उसमें साम संगीत का निरूपण नाट्यशास्त्र में ही है। और वह सामवेद में जो गान शुरू किया गया, गान की परंपरा शुरू की गई, गीत की, संगीत की, उससे नाटक में संगीत आया, स्वाभाविक ही है। और यजुर्वेद से अभिनय आया। तो यजुर्वेद में परफॉर्मेंस बताया गया है, ये परफॉर्म कैसे होंगे यज्ञ। तो यज्ञों का परफॉर्मेंस बताते समय जब वो प्रदक्षिणा वगैरह बताते हैं तो उसमें पूरा थिएटर एक तरह से आ जाता है कि वो पुरोहित इस तरह से प्रवेश करेंगे, उनका वेश ये होगा, लाल रंग की पगड़ी वो धारण करेंगे, अमुक अमुक यज्ञ में उनकी वेशभूषा ये होगी, फिर वो इतने कदम चल करके वेदी की परिक्रमा करेंगे। ये सब विधान यजुर्वेद में बताए गए हैं। मंत्र पाठ करते समय हस्त, हाथ हस्तों का संचालन होता है। तो ये सब यजुर्वेद में परंपरा आई। तो अभिनय की परंपरा यजुर्वेद से आरंभ हुई।
एक तरह से परफॉर्मेंस की और उसका स्रोत यजुर्वेद है, क्योंकि वो कर्मकांड कैसे किया जाए, इसको यजुर्वेद में याज्ञिक विधि को विशेष रूप से बताया गया। और अथर्ववेद से रस का तत्व आया। ऐसा दो कारणों से माना गया है कि अथर्ववेद से रस का तत्व आया। वैसे तो ऋग्वेद में जो सूक्त हैं, उनमें भी रस है एक तरह से। उर्वशी, पुरूरवा उर्वशी का संवाद है, उसमें बड़ी करुणा है, भावनाएँ हैं, लेकिन अथर्ववेद से रस विशेष रूप से इसलिए आया कि उसमें श्रृंगार रस के बहुत ही सुंदर सूक्त हैं अथर्ववेद में, बहुत ही काव्यात्मक सूक्त भी हैं। दूसरे अथर्ववेद में जारण, मारण, कर्म आदि, शांति कर्म, तांत्रिक क्रियाएँ बताई गई हैं। उन तांत्रिक क्रियाओं से एक ट्रांस की स्थिति में चला जाता है जो परफॉर्मर है, तब वह रस की सृष्टि कर सकता है, ऐसा माना गया। तो जो परफॉर्मर है वह अपनी काया से किसी दूसरे की काया में प्रवेश करके रचता है, ऐसा माना गया। इसको भी आगे चल के हम विस्तार से बताएँगे जब कभी सात्विक अभिनय पर चर्चा करेंगे। तो ये तांत्रिक क्रिया उस प्रकार की यजुर्वेद में बताई, ये सॉरी अथर्ववेद में बताई गई है और वो रस की सृष्टि करती है, अपूर्व संसार में हमको वह ले जाती है। जो लौकिक अनुभवों से परे एक अलौकिक अपूर्व अनुभव है उसमें वह ले जाती है। तो जो अथर्ववेद में क्रियाएँ बताई गई हैं तांत्रिक, वो उस प्रकार की हैं, इसलिए उसकी रस की अवधारणा अथर्ववेद से ली गई, ऐसा बताया। तो ये जस्टिफिकेशन ये भी आपको आना चाहिए कि चारों वेदों से जो पाठ्य, गीत, अभिनय और रस, ये चार तत्व लिए गए, उनका युक्त युक्तिकरण या जस्टिफिकेशन क्या है कि क्यों ऋग्वेद से पाठ्य लिया गया, सामवेद से संगीत लिया गया और यजुर्वेद से अभिनय और अथर्ववेद से रस लिया गया। इस पर बहुत विस्तार से चर्चा जो नाट्यशास्त्र के टीकाकार हैं अभिनव गुप्त, उन्होंने भी की है।